ये वीडियो है लेयरिंग ऑफ ज्वेलरी के बारे में। लेयरिंग कहते किसे हैं? लेयरिंग यानी कि एक ही ज्वेलरी के बजाय ऐसी ही कई सारी ज्वेलरी को एक साथ पहनना। जैसे कि आप गले में एक नेकलेस के बजाय कई सारे necklaces पहनिए, हाथ में एक bracelet के बजाय कई सारे ब्रेसलेट्स पहनिए, या फिर एक रिंग के बजाय कई सारे रिंग पहनिए, ईयरिंग एक पहनने के बजाय कई सारे ईयरिंग्स एक साथ पहनिए। उस कंसेप्ट को कहते हैं लेयरिंग ऑफ ज्वेलरी। इसके करने के कई तरीके होते हैं। सही तरीका होता है, कुछ ऐसे तरीके भी होते हैं जिससे कि वो गलत लगने लग जाता है। देखिए, सही तरीका कहीं लिखा तो नहीं है, बट वो तरीका जिससे कि वो सबसे ज़्यादा फिट और सूटेबल लगे आपके ऊपर, उसे कहते हैं सही तरीका। उसके बारे में बात करेंगे हम। ब्राइडल ज्वेलरी वाले में भी लेयरिंग ऑफ ज्वेलरी की बात करेंगे और नॉन ब्राइडल यानी डेली वेयर में भी लेयरिंग ऑफ ज्वेलरी की बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपना वीडियो। हाय, आप सभी खूबसूरत दोस्तों को मेरा नमस्ते। मैं हूं सौमित्रा, आपका jewellery expert from Dazzles fashion and costume jewellery. पहले बात करते हैं ब्राइडल ज्वेलरी में लेयरिंग की। ब्राइडल ज्वेलरी में लेयरिंग में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है necklaces का पार्ट। यहाँ पे रिकमेंडेशन क्या है, वो ये कि आपको लाइट से लेके हैवी की तरफ प्रोग्रेस करना है। लाइट का मतलब ये हो गया कि जो आपने पहला नेकलेस पहना है, यानी कि चोकर या राउंड नेक जो भी आप अपने फेस शेप या बॉडी के हिसाब से पहन रहे हो, वो एकदम लाइट रखिए। उसके बाद जो अगला आप पहन रहे हो वो उससे थोड़ा हैवी रखिए। फिर आप जो अगला पहनो उससे थोड़ा और हैवी रखो, और आप उससे अगला पहनो तो आप थोड़ा और हैवी रख सकते हो, और जो सबसे फाइनल है उसको सबसे ज़्यादा हैवी रख सकते हो। क्लासिक एग्जाम्पल प्रियंका चोपड़ा की wedding में आपने देखा था। ये एक प्रूवन स्टाइल रिकमेंडेशन है जो कि आप हमेशा फॉलो कर सकते हो। जो बिल्कुल नहीं फॉलो करना है वो क्या है, वो ये है कि आपने ऊपर वाला नेकलेस या चोकर एकदम हैवी रखा और नीचे वाला जो लॉन्ग है उसके हिसाब से आपने आधा या उससे भी ज्यादा लाइट रख दिया। ये ब्लंडर हो जाएगा, ये आपको नहीं करना है। तीसरा इंपॉर्टेंट काम है कि आप अगर दोनों पीसेस को यानी अपने शॉर्ट और लॉन्ग को इक्वली वेटेज वाला रख रहे हो तो ध्यान ये रखिए कि दोनों इक्वली लाइट हैं तब तो आप बहुत आसानी से पुल ऑफ कर सकते हो। जैसे कि अंकिता लोखंडे की wedding में हमने देखा, उन्होंने ऊपर का नेकलेस भी कोई भारी नहीं पहना और ना ही नीचे का उन्होंने नेकलेस कोई लॉन्ग वाला भी कोई भारी पहना है। दोनों इक्वल हैं, इक्वली गुड लगते हैं, आप ये स्टाइल पुल ऑफ कर सकते हो। जो करने में दिक्कत आएगी वो है कि आपने अगर दोनों हैवी रख दिया, यानी आपने ऊपर का नेकलेस या चोकर भी हैवी रखा और आपने नीचे का जो लॉन्ग नेकलेस है जिसका पेंडेंट है वो भी बहुत हैवी रख दिया, तो जरूरी नहीं है कि आप उसको कॉन्फिडेंटली पुल ऑफ कर पाओ। देखिए, कर सकते हैं, ये टोटली आप पर है। ऐसा नहीं है कि ब्राइड्स नहीं पहनती हैं, ये खाली मैं ऐसा कह रहा हूं अपने एक्सपीरियंस से कि आपको ये डिफिकल्टी हो सकती है कि आप ये स्टाइल पुल ऑफ कर पाओ। चौथा जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ब्राइडल ज्वेलरी के लेयरिंग को लेकर के, वो ये कि पहले यानी अब से कम से कम एक साल पहले ऐसा होता था कि लॉन्ग necklaces चलते थे। लॉन्ग necklaces यानी जो यहाँ यहाँ तक आ रहे हैं, आपके बस के नीचे तक चले आ रहे हैं, उतने लॉन्ग necklaces चला करते थे, या आपके बस लेवल तक जो necklaces आ रहे हैं वो भी चलते थे। बट अभी मिडी necklaces का ज्यादा ट्रेंड चल रहा है। जैसे अगेन मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया, अंकिता लोखंडे ने जैसे कि मिडी नेकलेस पहना है, लॉन्ग में बहुत लॉन्ग नहीं गए हैं, जहां उनका नेकलेस खत्म हो रहा है उससे थोड़ी ही दूरी पर एक और नेकलेस आ जाता है जिसे हम कहते हैं मीडियम लेंथ का नेकलेस। तो ये ट्रेंड में है, आप इसको फॉलो कर सकते हो।
ब्राइडल की बात तो हो गई, अब आइए बात करते हैं डेली वेयर में, यानी ब्राइडल के अलावा जितने भी आपके ओकेजन्स हैं, चाहे आप दोस्तों से मिल रहे हों, किटी पार्टी में जा रहे हों, whatever may be the occasion, यहाँ पर हम लेयरिंग करते हैं क्योंकि लेयरिंग बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, बहुत ज़्यादा आपके लुक को एलिवेट कर देता है, आपके स्टाइल परसोना को बहुत ज़्यादा एलिवेट करता है, इसलिए लेयरिंग ऑफ ज्वेलरी करना रिकमेंडेड है। सबसे पहला जो रिकमेंडेशन है वो ये है कि आप ये ब्लंडर ना करें कि आप कई तरह की लेयरिंग कर लें, यानी आपने नेक में भी लेयरिंग कर ली, bracelet में भी लेयरिंग कर ली, रिंग में भी लेयरिंग कर ली, कानों में भी कई तरह के इयरिंग्स पहन लिए। Don't do it. ज़्यादा से ज़्यादा हमेशा मैंने आपको बताया है कि फोकस जो है आप जो है एक जगह रखें। जैसे कि आप नेक में अगर आप लेयरिंग कर रहे हो, 2-3 पतले necklaces पहन रहे हो तो गो फॉर it. Then अपने हाथ और कान को एकदम सिंपल रखिए या फिर अवॉइड करिए। सिमिलरली अगर आप गला खाली रख रहे हो, कान में खाली आपने इयरिंग पहन ली है और आपने खाली हाथ में अपने चार्म ब्रेसलेट्स के कई सारे लेयरिंग या कई सारे वेराइटीज पहन रहे हो, go for it, no issues. Layering jewellery पहनते वक्त सबसे ज़्यादा जो एक डाउट मन में पॉपअप होता है वो ये है कि यार ये सारे जो मैं पहन रही हूँ वो एक साथ अच्छे लग भी रहे हैं या बस ऐसे ही लग रहा है कि मैंने कुछ भी उठा के पहन लिया। लेयरिंग में होते ही बहुत सारे पीसेज हैं तो ये डाउट आना ऑब्वियस है। इसको सॉल्व करने के लिए आपको ये रखना है कि आपको अपने ज्वेलरी की लेयरिंग करते वक्त एक थीम को दिमाग में रखना है, यानी एक सिनर्जी लेके आनी है। इतना बड़ा वोकैब वर्ड है ये, इसको छोड़ देते हैं। सिंपल सी बात है, कोई एक पैटर्न या कोई एक मोटिव रिपीट कर दीजिए। जैसे मान लीजिए कि आपने गले में आपने 3 necklaces के लेयरिंग करी है, तीनों में कुछ कुछ अलग अलग चीज़ें हैं, किसी में हार्ट शेप पेंडेंट है, किसी में जो है 4 राउंड शेप के पेंडेंट्स हैं, किसी में बिना पेंडेंट का कुछ भी नहीं है, मान लीजिए ऐसा कुछ आपने लेयर किया है। अब आपने हाथ में bracelet भी पहनना है, रखना सिंपल है तीनों को। अब आपको ये चीज़ें सिनर्जी में लेके आनी है तो क्या करें, जो आपके गले में necklaces हैं उसमें से कोई भी एक मोटिव, कोई भी एक लटकन जैसी चीज़ आपके bracelet में रिपीट कर दीजिए या फिर आप अपने इयरिंग में रिपीट कर दीजिए। आपका ओवरऑल जो परसोना है वो आपको सिनर्जी में लेके आ जाएगा, आप कहीं पर भी आउट ऑफ बाउंड नहीं दिखोगे और आप इन स्टाइल दिखोगे। ये जो टिप है ये बहुत ही ऑब्वियस है, बट फिर भी बताना ज़रूरी है क्योंकि इसमें भी लोग गलतियां कर देते हैं। जब आप हम नेकलेस की लेयरिंग करने की बात कर रहे हैं तो हमेशा लेंथ अलग अलग रखिए, वरना आपको अंदाज़ा नहीं है या शायद है कि चेन जब आपस में फंसती हैं, जो इतनी पतली पतली होती हैं, उसको मतलब उलझाना सुलझाना इतना ज़्यादा दिक्कत का काम है कि पूछिए मत, हो सकता है आपको कट करना पड़ जाए। इसलिए अगर आप 2 या 3 लेयर कर रही हैं अपने गले में तो ये ध्यान रखिए कि आपको हमेशा डिफरेंट डिफरेंट लेंथ सिलेक्ट करनी है, ताकि एक तो उनमें हल्का सा गैप एटलीस्ट 2 इंच का या 1 इंच का गैप बना रहे तो विजिबली भी ज़्यादा अच्छा लगता है, आंखों को अपील करता है और इंटेंगल होने का चांसेस भी कम हो जाता है। न्यू ईयर आने वाला है, न्यू ईयर ईव पे आप सब party करने वाले हैं, चाहे घर में हो चाहे बाहर हो, वो कोविड नॉर्म्स को आप फॉलो कर लेंगे मुझे पता है, बट जो स्टाइलिंग सेंस है उसके लिए ये टिप मैं आपके लिए खास लेकर के आया हूं कि ड्रेस आप अपने मर्जी की चुनिए, जो आपको फ्लैटर करती हो वो चुनिए, Jewellery में जब आप स्टाइलिंग की बात करेंगे तो just focus on one area. जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपने एक प्रिंटेड लॉन्ग ड्रेस पहनी है, उसके साथ just go for bracelets, layering of bracelets, nothing else. या फिर आपने सोचिए सिमिलर ही आपने कोई वेलवेट कलर का टू पार्ट ड्रेस पहनी है, टू पीस ड्रेस पहनी है, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, आप उसमें सिर्फ और सिर्फ इयरिंग में लेयरिंग की बात कर सकते हैं, नेकलेस और हैंड्स को अवॉइड कर सकते हैं। So just keep one dress and one focus point for layering of jewelry and you are good to go and good to shine. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। कौन सी लेयरिंग की टिप आपको सबसे अच्छी लगी, क्या डाउट्स हैं वो सारे मुझे नीचे कमेंट में भेजिए। मेल कर सकते हैं आप अपने डाउट्स, जिसको मैं रिजॉल्व करने की जल्द से जल्द कोशिश करता हूं। आप में से जो लोग नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, because पहला मैं आपके रिक्वेस्ट पे वीडियो बनाता हूँ, दूसरा आपके क्वेरीज को रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश करता हूँ, थर्ड आपके सजेशन के बेस पर भी मैं वीडियोस बनाता रहता हूँ। Have I repeated one of these? But seriously there are many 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 benefits. ये ज्वेलरी का इकलौता फोकस चैनल है इंडिया का। सो मिलते हैं अगले हफ्ते with a brand new topic, maybe suggested by my subscribers only. I am Saumitra, your jewellery expert from Dazzles Fashion and Costume Jewellery.